गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज मैं आपके समक्ष और एक इम्पोर्टेंट सोशल इशू को लेके लेके आया हूँ, जिसमें मैं अपना ओपिनियन देना चाहता हूँ। आप मेरे ओपिनियन से सहमत हो भी सकते हैं या सहमत नहीं भी हो सकती, वो आपका मर्ज़ी है। लेकिन थोड़ा सुन लीजिए, मैं इस बार क्या बोलने आया हूँ। तो <clears throat> आज मैं आपको जो लोड शेयरिंग या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयरिंग at home उसके बारे में बोलना चाहता हूँ। जैसे कि मॉडर्न couples होते हैं जो कि <clears throat> both are working and even if one of them is not working it's okay लेकिन जो मॉडर्न couples होते हैं, जो भी सिटीज़ में रहते हैं एंड अभी थोड़ा सा ट्रेंड बदल रहा है। जैसे कि पहले था कि uh, जो हस्बैंड था वो या जो मेल पार्टनर है वो बाहर का काम करता है। एंड जो फीमेल पार्टनर है even if she is working outside और नॉट वो घर का पूरा काम संभालती है। जो हस्बैंड है वो ना तो झाड़ू पोछा करता है, ना बर्तन धोता है, ना कि खाना बनाने में कुछ हेल्प करता है, ना कि और ना बेड में भी तकिया चादर वो सब ठीक से नहीं डालता है। और जो फीमेल्स है वो भी बाहर का काम नहीं करती थी, जैसे कुछ दूध ले आना, सब्ज़ी ले आना, बच्चों को स्कूल छोड़ देना। लेकिन अभी वो सब बदल, अभी ज़माना बदल रहा है, लोगों का थिंकिंग बदल रहा है। तो मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए कि <clears throat> तो कि अभी जो काम स्टीरियोटाइप होता है कि मेल्स का ये काम है, फीमेल्स का ये काम है, ये बदल रहा है अभी। एंड मेरे ख्याल से वो अच्छा भी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस खाना बनाना लेडीज़ का काम है, मेल्स उसको टच भी नहीं कर सकते या फीमेल्स फीमेल्स बाहर नहीं जा सकते, ऐसा नहीं होना चाहिए। मॉडर्न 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 उसमें आपको ऐसा होना पड़ेगा कि आपको सब काम आना चाहिए, यानी ज़रूरत पड़ने पर आप घर का काम पूरा कर सकते हैं। एंड ज़रूरत पड़ने पर जो फीमेल है वो भी <clears throat> हॉस्पिटल वगैरह जाना, सामान ले आना, कुछ भी करना, बच्चों के स्कूल को अटेंड करना, वो सब फीमेल्स को भी आना चाहिए। इससे क्या होता है, अगर मैं एज ए मेल आपको ये बोलना चाहता हूँ, जब भी मैं घर का कुछ काम करता हूँ या फिर वाइफ को हेल्प करता हूँ, तो इससे क्या होता है ना, रिलेशनशिप अच्छा होता है, बात करने को मिलता है। एंड जब आप <clears throat> घर का छोटा से छोटा काम भी जब करते हैं, फिर आपको समझ में आता है कि कितना डिफिकल्ट काम है। आप आप हम्बल रहते हो। इवन बर्तन जब आप मांजते हो आपको लगता है कि थोड़ा सा कैसा काम है, लेकिन जब आप एक्चुअली बर्तन मांजने जाते हो आपको आपको आपका जो स्ट्रेस है वो कम होता है, आपका जो डिस्ट्रैक्शन है वो कम होता है, एंड आप रियली हम्बल होते हैं। जब आप बच, जब कोई बच्चा अपने फादर को ये किचन में काम करते हुए देखता है, उस, उस तो बच्चे पे भी काफ़ी असर होता है। ऐसा नहीं कि उसको कभी कभी ऐसा लगता है कि किचन का काम ऐसा मम्मी कर रही है तो कितना छोटा सा काम है, लेकिन जब वो अपने फादर को वो करते हुए देखता है तो उसको लगता है कि नहीं, ये भी एक इंपॉर्टेंट काम है। तो फ्यूचर में जब वो भी शादी करेगा तो he will also, he और she will also know कि इसका इसका कितना इंपॉर्टेंस है, इसका कितना वैल्यू है।
तो इसीलिए एंड इससे आप couples हम्बल भी रहते हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं। तो <clears throat> even if even अगर एक आप सोच लीजिए एक वाइफ अगर वर्किंग भी है, चाहे वो जॉब बड़ा हो, छोटा हो, कुछ भी हो, लेकिन वर्किंग है तो वो भी बाहर इतना ही टाइम बिताते हैं। तो how do you expect कि वो वो घर आके भी एकदम बाहर भी काम करे, घर आके भी एकदम सब कुछ काम करे एंड हस्बैंड बिल्कुल उसको हेल्प ना करे। तो ये बिल्कुल भी it is not <clears throat> मतलब जस्टिफाइड it is कोई भी एंगल से ये ठीक नहीं लगता है। तो वर्क शेयर कीजिए, इससे स्ट्रेस कम होता है, इससे अच्छा महसूस होता है, इससे आप हम्बल रहते हो, इससे आपको रियलिटी का पता चलता है। कभी कभी मैंने ये मैंने ये भी देखा है कि जो जो मेल्स बिल्कुल भी एक्चुअली किचन में नहीं जाते, वही सबसे ज़्यादा कंप्लेन करते हैं कि सब्जी ऐसा हो गया, सब्जी में नमक कम, कम हो गया, ज़्यादा हो गया, ये मिर्ची हो गया, ये ठीक से पका नहीं है। और, और, और मैंने देखा है कि जो एक्चुअली किचन में काम करते हैं उनको पता चलता है कि ये सब होना कितना ही मतलब कॉमन है। तो वो कभी कंप्लेन नहीं करते कि इसमें ये हो गया वो हो गया। इवन इवन if आप छोटा सा कोई भी काम पकड़ लो, जैसे चाय बनाना हो, कुछ भी करना, कोई भी आप बना के फैमिली मेम्बर्स को दीजिए, इससे इससे काफ़ी अच्छा लगता है, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है लाइफस्टाइल पे, उस पर इवन एक्सरसाइज भी होता है। तो आप किसी भी एंगल से देखो ये है। तो सोशल सोशल जस्टिस का भी पार्ट है, everybody should share their work. तो और आजकल I think और दस साल में तो ये बहुत ही कम हो जाएगा, मतलब ये आपका काम है, ये मेरा काम है, ऐसा बोलना। ये तो ये ये था मेरा आज का ओपिनियन। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरा वीडियो शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए। Thank you so much.